गुड मॉर्निंग सिक्स क्लास। तो आज मैं आपको हिंदी का सेकंड चैप्टर करवाने जा रही हूँ, ठीक है? ये रहा अंगुलीमाल का उद्धार। बहुत ही अच्छे चैप्टर है, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। आप इसे अच्छे से रीड करना अपने घर पे, ठीक है? मैं आपको बता देती हूँ स्टोरी में क्या है। देखिए, पाठ की चर्चा में यह है कि प्रेम शत्रु को भी वश में कर लेता है, ठीक है? यदि हम निर्भय होना चाहते हैं तो हमें सबसे प्रेम का व्यवहार करना चाहिए, ठीक है? प्रेम यानी कि प्यार से। जो भटके हुए हैं उन पर दया करनी चाहिए, करुणा करके उन्हें सन्मार्ग यानी कि अच्छे मार्ग पर लाना चाहिए। और हमें विश्व को अहिंसा, प्रेम, दया, करुणा का पाठ पढ़ाने की बात बताई गई है, ठीक है? करुणा, प्रेम और अहिंसा के बल पर महात्मा बुद्ध ने एक भयंकर और अति क्रूर डाकू को भी वश में कर लिया था। एक डाकू की कहानी है, डाकू का नाम क्या है? अंगुलीमाल, ठीक है? तो देखते हैं अंगुलीमाल कैसे नाम पड़ा उसका। मगध की राजधानी राजगृह से चलकर महात्मा गांधी श्रावस्ती पहुँचे। श्रावस्ती कौशल देश की राजधानी थी। आज इस देश प्रदेश को अवध या था अयोध्या के नाम से जाना जाता है। प्रसेनजित इस प्रदेश के राजा थे। वे महात्मा बुद्ध के प्रिय शिष्यों में से एक थे। बुद्ध ने देखा कि राजा प्रसेनजित बहुत व्याकुल और व्यथित है। उन्होंने व्याकुलता का कारण पूछा। राजा ने कहा, भगवान, मेरी चिंता का कारण डाकू अंगुलीमाल है। उसने मेरे राज्य में आतंक मचा रखा है और मेरे सैनिक भी उसे बंदी नहीं बना पा रहे। तो बुद्ध बुद्ध ने राजा को धीरज बांधते हुए कहा, तुम्हारी चिंता अवश्य दूर होगी, ठीक है, बस तुम प्रजा के कल्याण का मार्ग मत छोड़ना। उससे कुछ आश्वस्त हुए, लेकिन उनकी चिंता दूर नहीं हुई राजा की। और उन्होंने बताया कि अंगुलीमाल बहुत खतरनाक डाकू है। उसने एक हज़ार लोगों को मारने की प्रतिज्ञा ली है, परंतु कितने लोगों को मार चुका है उसका हिसाब रखना उसका कठिन था। तो उसने एक युक्ति निकाली और वो जिसकी भी वो मारता था, ये हत्या करता था, ठीक है ना, तो उसका एक उंगली काट के माला में लगा लेता था। इस प्रकार उसके पास अंगुलियों की एक माला सी बनती जा रही है जिसे वो अपने गले में डाले रहता है, इसलिए उसका नाम क्या पड़ गया, अंगुली माल पड़ गया, ठीक है। कितना कितना वो भयंकर डाकू था, उसने एक हज़ार लोगों को मारने का प्रतिज्ञा लिया था। और वो एक हज़ार गिनती कैसे याद रखता है, ऐसे सबको क्या करता था, वो उंगली काट काट के गले में माला की तरह पहन लेता था, ठीक है। जंगल से होकर आने वाले आने जाने व्यापारी, तीर्थयात्री, अन्य लोग उसका शिकार बन जाते। अतः मैंने जंगल के आसपास पहरेदार नियुक्त कर दिए। उससे प्रसन्न जिससे विदा लेकर महात्मा बुद्ध इस जंगल की ओर चल पड़े, जिसे अंगुलीमाल ने अपना ठिकाना बनाया हुआ था। महात्मा बुद्ध जंगल के निकट पहुँच गए और उन्होंने तैनात पहरेदारों से में से एक से देखा, उन्होंने निकट आया, प्रणाम कर बोला, भगवान आप इधर से जंगल में प्रवेश ना करें, मैं जानता हूँ आपका कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, किंतु फिर भी अंगुलीमाल तो पशु है, निरा पशु है, ठीक है, उसे महात्मा साधारण व्यक्ति में कोई भेद नजर नहीं आता। अपनी प्रतिज्ञा को पूर्ति के लिए वो किसी के प्राण हर सकता है। ऐसे में इधर जंगल को पार करना, इधर से जंगल पार करना उचित नहीं है। महात्मा बुद्ध जो है धीरे से मुस्कुराए। पहरेदार को कर्तव्य की पूर्ति करने के लिए भगवान धन्यवाद देने के लिए सिर पर हाथ फेरते बोले, मेरे लिए किसी प्रकार की चिंता ना करो बस।
दोपहर का समय था, महात्मा बुद्ध बहुत कुछ थके हुए थे, पर वे रुके नहीं, आगे बढ़ते गए। ये कह आदमी आदमी को मारता क्यों है? जीव जीव को देखकर प्रसन्न क्यों नहीं होता? उन्हें इसी बातों पर विचार करते हुए महात्मा बुद्ध जंगल की ओर मार्ग पर बढ़े जा रहे थे। अचानक उन्हें किसी कठोर और भारी आवाज़ सुनाई दी और, और थोड़ी देर में वही आवाज़ फिर सुनाई थी ठीक है महात्मा बुद्ध नहीं रुके आगे बढ़ते गए और आवाज़ सुनाई दी क्या? ठहर जा। बुद्ध रुक गए। झाड़ियाँ चिरते हुए एक विकराल आकृति दिखने में सामने आया। दिखने में कैसा था? ऊँचा कद काला शरीर भयानक चेहरा लाल आँखें बिखरे बाल बड़ी बड़ी मूछें लंबी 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 मज़बूत भुजाएँ चौड़ा सीना और हाथ में कटार। मनुष्य नहीं साक्षात दैत्य लग रहा था। गले में उंगलियों की माल देखकर पहचानने में देने लगी कि डाकू अंगुली माल है, रास्ता रोककर खड़ा हो गया बुद्ध, ठीक है। गर्जनापुर वाड़ी के हाथ में लहराते हुए कहा, ठहर जा। महात्मा बुद्ध के चेहरे पर भय की हल्की सी रेखा भी नहीं आई। उन्होंने कृपा दृष्टि से बहुत प्यार से धीमी मुस्कान के साथ उससे पूछा, मैं ठहर तो गया, तू कब ठहरेगा? है ना? बुद्ध ने बड़ी प्रेम भरी बेटा कहा। अंगुली माँ चकित हो उठा, उसे देखा, उसकी ये भयानक देखकर लोगों के प्राण सूख जाते हैं उसको देखकर घिघी बन जाती है उनकी, कोई कोई तो बेहोश हो जाता है। आज तक ऐसा आदमी नहीं मिला जिससे आँखें मिलाकर बात भी की हो। यह कौन है? डरना दूर है, शांतिपूर्वक खड़ा मुस्कुरा रहा है, प्रेमपूर्वक बात कर रहा है। आश्चर्यचकित के मारे सोचता खड़ा रह गया। कटार का वार करने के लिए उठा और उसका हाथ ही उठा ही रह गया। ठीक, महात्मा बुद्ध फिर बोले बोले कब ठहरेगा तू? ठीक है, मैं अंगुलीमाल पर बुद्ध के वचनों का जादू सा प्रभाव पड़ा। महात्मा, मैं आपकी बात समझ नहीं सका। बुद्ध बोले, अरे जीवन में तो जन्म से लेकर मरण तक वैसे ही बहुत दुख है, तू उसे अपने क्रूरता कारनामों से और क्यों बढ़ा रहा है? मैं तो ज्ञान प्राप्त करके बंधन छूट गया हूँ, पर तू मार काट का नाम अभी भी करता जा रहा है। इनसे कब छुट्टी लेगा, कब ठहरेगा? वह डाकू जिससे डर कभी नहीं जाना था, उसे सारी दुनिया कांपती थी, आज एक निशस्त्र महात्मा के तेज से कांप रहा था। बुद्ध के चरणों में गिर गया। महात्मा मुझे राह दिखाए, मेरे सामने अंधेरा अंधेरा है। बुद्ध चरणों में गिरे, अंगुलीमाल को उठाया, उसने शांति, दया, प्रेम का उपदेश दिया, ज्ञान चक्षु खोल दिए उसकी, मन का अंधकार दूर हो गया। उसे गले से उंगलियाँ निकाल के माला तोड़ माला तोड़ कर फेंक तोड़ तोड़ दी और कटार दूर फेंक दी। अंगुलीमाल ने हिंसा को सदा के लिए त्याग दिया और भगवान बुद्ध का शिष्य बन गया। ठीक है, तो ये था आपको कहानी। आप इसकी वर्डमीनिंग कॉपी में कर लेना। ठीक है, कल मैं इसके क्वेश्चन आंसर कराऊंगी। ठीक है स्टूडेंट्स।